सतगुरु के साची निवासी प्यारे साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. सतगुरु माता जी का शुक्राना करते हुए सतगुरु माता जी के आशीर्वाद से दासी ये विचार रखने जा रही है। आप जी ये विचार प्रवान करें, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। साध संगत जी, सतगुरु माता जी हमें समझाते हैं कि हमने सेवा करते समय सेवा अहम को गिराकर, अहंकार को ख़त्म करके हमने सेवा करनी है। और सेवा करते समय हमने मन में ये नहीं दिखाना है कि हम दूसरे की मदद कर रहे हैं या दूसरे पर एहसान कर रहे हैं। सेवा को हमने सेवा की भावना से करना है और निष्काम निरक्षित भाव से करना है, तभी वह सेवा सुखदाई हो सकती है। सेवा करते समय गुरसिख अपने आप को गिनवाता नहीं है, वह गंवाता है। जो अपने आप को सतगुरु के चरणों में समर्पित कर देता है, सही मायनों में सच्चा सेवक वही होता है। ऐसे ही दासी एक story आप जी के चरणों में शेयर करने जा रही है कि किस तरह इन्होंने निष्काम निरक्षित भाव से सेवा की। एक बार ईश्वर चंद्र विद्यासागर के घर के दरवाजे पर सुबह के समय एक भिखारी आया। इस भिखारी को हाथ फैलाए देख ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी के मन में दया का भाव पैदा हुआ। वह अपने घर के अंदर जाकर अपनी माता जी से कहने लगे कि इस भिखारी को कुछ दे दो, लेकिन उनकी माता जी के पास उस समय कुछ नहीं था, केवल उनके हाथों में पहने हुए कंगन थे। अपने बेटे की बात सुनकर उनकी माता ने अपना कंगन उतार कर ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी के हाथ पर रख कर कहा कि इसे बेचकर तुम ज़रूरतमंदों की सहायता कर दो। यह देखकर ईश्वर चंद्र विद्यासागर थोड़ा झिझके, लेकिन इस पर उनकी माता जी ने कहा कि जब तुम बड़े हो जाओगे तब मेरे लिए दूसरा कंगन बनवा देना। ईश्वर चंद्र जब कमाने लायक हुए तो उन्होंने अपनी पहली कमाई से अपनी माताजी के लिए कंगन बनवाए। उन्होंने उन्होंने इन कंगन को अपनी माताजी को देते हुए कहा, माताजी आज मैंने आपका कर्ज उतार दिया है। इस पर उनकी माताजी ने कहा, बेटा, मेरा कर्ज तो उस दिन उतर पाएगा जिस दिन किसी और ज़रूरतमंद के लिए मुझे ये कंगन फिर कभी नहीं उतारने पड़ेंगे। अपनी माता जी की यह बात सुनकर ईश्वर चंद्र जी के दिल को दिल को बहुत अच्छी लगी, यह बात बहुत अच्छी लगी, उनके मन को छू गई और उन्होंने अपना सारा जीवन गरीबों और ज़रूरतमंद लोगों की सेवा करने में लगा दिया। ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी को गरीबों और ज़रूरतों, ज़रूरतमंदों के रूप में जाना जाता है। उन्होंने नारी शिक्षा और विधवा विवाह कानून के लिए भी आवाज़ उठाई थी। ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी एक स्वतंत्रता सेनानी भी थे। संस्कृत भाषा और दर्शन में अच्छा ज्ञान होने के कारण विद्यार्थी जीवन में ही संस्कृत कॉलेज ने संस्कृत कॉलेज ने उन्हें विद्यासागर की उपाधि प्रदान की, जिसके बाद से उनकी ईश्वर चंद्र विद्यासागर के नाम से उन्हें जाना जाता है। इस तरह साध संगत जी उन्होंने निष्काम निरक्षित भाव से सभी की सेवा की। इस तरह हमें सतगुरु समझा रहे हैं कि हमने निष्काम निरक्षित भाव से सेवा करनी है और अपनी भाषा को भी मधुर बनाना है और सभी के साथ अच्छा व्यवहार करना है, चाहे वह ब्रह्मज्ञानी हो या ना हो। ऐसे ही दासी एक story पत्रिका में पढ़ रही थी, उसमें लिखा हुआ था कि अमेरिका के जाने माने धनी रॉकफेलर की पत्नी एक दिन शाम के समय घूमने चली गई। लौटते समय एकाएक बहुत तेज बारिश शुरू हो गई। बारिश से बचने के लिए वे पास ही के एक ऑफिस में खड़ी हो गई। ऑफिस बंद हो रहा था, मैनेजर और वर्कर जा चुके थे, बस एक क्लर्क जो ऑफिस बंद करके चाबी अपने साथ ले जाता था वहाँ रह गए थे। क्लर्क ने बरामदे में खड़ी उस भद्र महिला को देखा। वह उसे पहचानता नहीं था, परंतु फिर भी उसके पास आया और बोला, सिस्टर आप बाहर क्यों खड़ी हैं? पानी के छींटे भी आपके ऊपर पड़ रहे हैं। आप अंदर आकर यहाँ चेयर पर आराम से बैठिए। श्रीमती रॉकफेलर उनके इस सामान्य शिष्टाचार से बहुत प्रभावित वह खुश हुई और अंदर आकर चेयर पर बैठ गई। क्लर्क ने क्लर्क ने अपने जो पियन था उससे कहा, तुम जाओ, मैं बाद में ऑफिस बंद करके चाबी तुम्हें देता हुआ निकल जाऊंगा। श्रीमती रॉकफेलर ने उस क्लर्क का परिचय पूछते हुए उससे यह भी जानना चाहा कि वह उसे पहचानता है, है या नहीं। उन्होंने यह भी कहा कि तुम्हारी पत्नी और बच्चे घर पर तुम्हारी वेट कर रहे होंगे, तुम्हें घर पहुंचने में देर हो जाएगी। क्लर्क ने मुस्कुराकर उत्तर दिया, नहीं नहीं, आप आराम से बैठिए, बारिश कुछ ही देर में रुक जाएगी। बारिश बंद हुई। श्रीमती रॉकफेलर उठ खड़ी हुई। बड़ी भद्रता के साथ उस क्लर्क ने उन्हें बाहर तक पहुंचाया। बड़ी इज्जत के साथ उस महिला को उस महिला महिला को क्लर्क ने बाहर तक पहुंचाया और ऑफिस बंद करके अपने घर पहुंचा। दूसरे दिन ऑफिस के समय फ़ोन की बेल बजी। मैनेजर ने फ़ोन उठाया तो उधर से आवाज़ आई, मैं रॉकफेलर बोल रहा हूँ। मैनेजर एकदम से डर सा गया और बोला, हाँ जी, हाँ जी, कहिए, आपके ऑफिस में आगे से उसने कहा कि आपके ऑफिस में अमुक नाम का कोई क्लर्क है। आगे से मैनेजर ने कहा, जी है, आप मुझे बताइए क्या हुआ है। आगे से रॉकफेलर ने कहा कि आप फलां क्लर्क को बुला दीजिए, मुझे उसी से काम है। मैनेजर को बड़ी हैरानी हुई, रॉकफेलर जैसा अमेरिका का धनवान व्यक्ति उस छोटे से क्लर्क का नाम भी जानता है और उसी से बात करना चाहता है। मैनेजर ने क्लर्क को बुलाया, तुम्हारे लिए रॉकफेलर का फ़ोन है। क्लर्क एकदम से डर गया कि क्या बात हो गई है। कांपते हाथों से उसने फ़ोन पकड़ा और अभिवादन किया, वेलकम किया और बोला, श्रीमान जी फरमाइए, आपको मुझसे क्या काम है, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ। रॉकफेलर ने कहा, कल तुम्हारा ऑफिस बंद होते समय कल तुम्हारे ऑफिस बंद होते समय बरसात में एक महिला तुम्हारे बरामदे में खड़ी थी, उसे पहचानते हो? क्लर्क ने कहा, जी नहीं, मैं तो सिर्फ इतना ही जानता हूँ कि वह कोई अच्छी महिला थी, पर शायद मैंने कोई गलत व्यवहार तो नहीं किया, फिर भी कोई गलती या भूल हो गई हो तो आप जी मुझे माफ़ करें। रॉकफेलर ने कहा, तुम्हारी तो कोई गलती या भूल नहीं हुई है, किंतु तुम्हारे अच्छे व्यवहार शिष्टाचार ने मुझे व मेरी पत्नी को इतना इम्प्रेस किया है कि हम एक नया कारखाना, हम एक नई मिल खोल रहे हैं, उसमें मैं तुम्हें मैनेजर बनाना चाहता हूँ। क्लर्क को अपने कानों पर सहज ही विश्वास नहीं हुआ। साधारण सी सज्जनता और व्यवहार कुशलता का इतना बड़ा इनाम, इतना बड़ा प्राइज, एक छोटी सी फर्म का एक क्लर्क एक मिल का मैनेजर बन गया। संतों महापुरुषों के चरणों में बैठने से सज्जनता हमारे व्यवहार में रच बस बस जाती है और यह सज्जनता ओढ़ी हुई सज्जनता नहीं होती, बल्कि यह जीवन का अंग बन गई होती है। आप आज जबकि समाज में औरों को सुधारने की बातें लोग ज़्यादा रुचिपूर्वक करने लगे हैं, ऐसे में सरल, सहज और व्यवहार कुशल होना हर रूप में लाभप्रद है। तो यहाँ पर भी हमें यही समझाया गया है कि हमारा जो कर्म, व्यवहार, वाणी सब कुछ अच्छा होता है और सतगुरु के कहे अनुसार हम इन बातों को अपना लेते हैं तो जीवन में हम कहाँ से कहाँ ये सतगुरु हमें पहुँचा देते हैं। इसलिए हमने सतगुरु की हर बात को मानना है। जब हम हर बात को मानेंगे तो रूहानियत हमें मिलेगी। सतगुरु हमें रूहानियत के साथ तो जोड़ते हैं, लेकिन रूहानियत के साथ इंसानियत भी तभी आएगी जब हमें इस ब्रह्म ज्ञान की समझ आ जाएगी, जब हमें ये रूहानी ज्ञान अच्छी तरह से हमारे मन में रच बस जाएगा तो फिर इंसानियत भी आने लगेगी। तो इन विचारों द्वारा हमें यह भी सीखने को मिला है कि हमें हर जगह इंसानियत अपनानी है, रूहानियत को पाकर इंसानियत संग संग चलेगी। तो रूहानियत और इंसानियत संग संग वाली ये जो हमारे इस समागम की थीम है, ये हमारे मन में रच बस जाएगी तो हमारा जीवन सफल तो होगा ही, औरों का जीवन भी सफल हो जाएगा, हम औरों को भी सुखी बनाने में लग जाएंगे। इस तरह हमने सतगुरु की इस बात को भी मानना है जो हमारे पचहत्तरवें वार्षिक निरंकारी संत समागम की थीम दी गई है। कितना सुंदर ये हमें समझाया गया है, रूहानियत और इंसानियत संग संग। तो हमने रूहानियत और इंसानियत को संग संग चलाते हुए अपना लोक सुखी परलोक सुहेला तो करना ही है। इससे हमने औरों को भी सुखी करने वाला काम करना है। लेकिन ये तभी हो सकता है जब सतगुरु की शिक्षा हमारे मन में रच बस जाती है।
इस तरह हमने सभी के साथ कुशल व्यवहार करना है, अच्छा व्यवहार करना है और कभी भी मन में कोई कामना नहीं लानी है कि मैं अच्छा व्यवहार कर रहा हूँ तो मेरे साथ ऐसा होगा वैसा होगा। नहीं, हमने सिर्फ सतगुरु की शिक्षा को अपनाते हुए अपने जीवन को सफल बनाना है। जब हम सतगुरु का कहना मानेंगे तो अपने आप सभी काम अच्छे होते चले जाएंगे। जिस तरह माता सुविंदर जी हमें, माता सुविंदर जी महाराज हमें समझाते कि कोई इंसान नई नई शॉप खोलता है और वो शॉप में बहुत अच्छा सामान रख लेता है, लेकिन अगर शॉप पर जाने का रास्ता कीचड़ से भरा हुआ है, बेशक उस शॉप में सामान बहुत अच्छा है, वहाँ पर कोई भी कस्टमर जाना पसंद नहीं करेगा। और एक इंसान शॉप खोलता है, शॉप में सामान अच्छा नहीं होता, लेकिन शॉप पर जाने का रास्ता बहुत साफ सुथरा होता है, तो वहाँ पर भी कोई कस्टमर जाना पसंद नहीं करेगा क्योंकि वहाँ सामान अच्छा नहीं है। एक शॉप पर रास्ता अच्छा नहीं है और एक शॉप पर जाने के लिए सामान अच्छा नहीं है। और एक इंसान शॉप खोलता है, उसका सामान भी अच्छा होता है और उसका रास्ता भी क्लियर होता है, साफ़ होता है, तो वहाँ पर हर कोई जाना पसंद करता है। इसी तरह सतगुरु सच्चे पातशाह इस एग्जाम्पल के द्वारा हमें युग निर्माता माता सुविंदर जी महाराज इस एग्जाम्पल के द्वारा समझा रहे थे, समझा रहे हैं कि हमने अपने व्यवहार में भाषा भी अच्छी रखनी है, अपना कर्म भी अच्छा रखना है, सभी के साथ मीठा बोलना है, अपना लेन देन का व्यवहार भी अच्छा रखना है और जो सतगुरु हमें कर्म करने को कह रहे हैं उसको भी करना है, तभी सारा संसार इस मिशन के साथ जुड़ सकता है। हमारे कर्म व्यवहार बोली भाषा को देखकर जब हमारी बोली भाषा कर्म व्यवहार सब सही होगा तो फिर किसी को भी आवाज़ देने की ज़रूरत नहीं होगी। ये कर्म ही हमारा प्रचार बन जाएगा। हमने कर्मों द्वारा अपने मिशन का प्रचार करते चले जाना है और सतगुरु के आशीर्वादों के भागीदार बनना है। आओ दातार के चरणों से यही अरदास करते हैं, सच्चे पातशाह जिस तरह भी आप जी हमें समझा रहे हैं, हम इन वचनों पर चलते हुए अपना जीवन सुखी बनाएं और प्रेरणा देकर दूसरों का भी जीवन सुखी बनाएं। दासी इन्हीं शब्दों से सतगुरु माता जी के चरणों से यही आशीर्वाद मांगती है, सच्चे पातशाह खाली बोल मेरे रह जान बोलना, ना बोलना उत्ते आ जाए जिंदगी तोलना, और सभी के लिए यही आशीर्वाद मांगती है। सच्चे पातशाह तन मन धन के धन मन धन के सुख देते हुए सभी को सेवा सिमरन सत्संग के साथ जोड़ के रखना और सभी इसी तरह ये आनंद मानते रहें। हाँ संगत जी, दासी सभी के भले की कामना करते हुए सिमरन करवाएगी। सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए सतगुरु माता सुदीक्षा Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरुबचन अवतार की जय। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.